अस्सलाम टू क्लास, कैसे हैं आप सब? आज है वेनसडे नाइन दिसंबर 2020। आज हमने अपने ब्रॉडवे का पेज नंबर 80 और 81 करना है और आप लोगों ने काउंटेबल अनकाउंटेबल की वीडियो देख भी ली होगी और अल्हम्दुलिल्लाह से आप लोगों को अच्छी तरह उसकी समझ भी आ गई होगी। हमारे पेज नंबर 80 पे दिया हुआ है एक एक पिक्चर दी हुई सी साइड की, उसमें बच्चे खेल रहे हैं, डिफरेंट जोन से क्रैब है और शेल्स वगैरह हैं और बोट्स भी हैं। तो अब देखिए हमें उन्होंने फर्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है। उन्होंने कहा count the things, count the things that you can see in the picture, के उन चीज़ों को गिने जो आपने तस्वीर में देखी हैं, एंड राइट देम, उनको लिखे इन द ब्लैंक्स, और उनको इस जगह पे लिखे। फर्स्ट वर्ड है बोट्स। क्या वर्ड है? बोट्स। कि अब हमने इधर देखनी कितनी हमें कश्तियाँ दी गई हैं। वन टू, हमें कितनी दी गई हैं बोट्स? टू बोट्स दी गई हैं। तो मैंने अभी यहाँ पे लिखा है टू बोट्स। तो अब उन्होंने हमें थर्ड पे क्या दिया? ट्रीज। क्या वर्ड दिया है सेकंड पे? ट्रीज दिया। अब हम देखते हैं यहाँ पे कितने ट्रीज हैं। One two three four five trees हैं। कौन कितने ट्रीज हैं? How many trees are there? Five trees. तो अब यहाँ पे हम फाइव, ये मैंने फाइव लिख लिया है। अब हम देखते हैं यहाँ पे चिल्ड्रन कितने हैं। How many children? One two three four. तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे फोर। और अब हमें उन्होंने कहा क्रैब्स के केकड़े गिने कितने हैं। वन टू थ्री। बच्चों ये आप लोगों को ना सिर्फ सी साइड पे ही मिलेंगे देखने को। ये हमने फिल कर लिया इसको। अब हम देखते हैं उन्होंने हमें नीचे क्या कहा है। उन्होंने कहा you can also see a lots of sand and water, कि यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा रेत, ये मट्टी और पानी देख रहे हैं। Can you count the sand and water? ये तो हमारे नेचुरल ऑब्जेक्ट्स है ना, नेचुरल चीज़ें हैं, तो इनको हम काउंट नहीं कर सकते, ठीक है। Boat, child, trees and crab are example of countable noun. कि उन्होंने कहा है कि ये काउंटेबल नाउन की एग्जाम्पल है। कैसे, अभी मैं बताती हूँ। अब ये देखें ऊपर बोट्स बनी थी, हमने इनको गिन लिया, ठीक है। तो इसका मतलब ये कि बोट्स के प्लूरल्स हैं, ठीक है, कि ये एक चीज़ है, तो अगर इसके आगे हम एस लगा देंगे तो हम इसकी सारी क्वालिटीज़ को यानी कि चीज़ों को गिन सकते हैं। जैसे बोट, बोट्स हो गया। अब जो चीज़ें कुछ ऐसी हैं जो अल्लाह ताला ने बनाई है ना, नेचुरल चीज़ें, जैसे ऑयल हो गया, सैंड, वाटर, मिल्क, हम इनको नहीं गिन सकते। Here are some more uncountable noun: oil, ink, मिल्क, एयर, सिल्वर, ठीक है। अब हम इन चीज़ों को नहीं गिन सकते, जैसे अब यहाँ पे सिल्वर आ गया, गोल्ड, आयरन, हम इन चीज़ों को नहीं गिन सकते क्योंकि अगर ये ज़्यादा भी होंगी और थोड़ी भी होंगी तो हम इसको सिल्वर ही लिखेंगे, इसको हम एयर ही लिखेंगे। जैसे अब हमारे हेयर हैं तो हम इन, इसका प्लूरल भी क्या होता है, हेयर ही होता है, तो हम इनको गिन नहीं सकते, ये भी अनकाउंटेबल नाउन में आएंगे। These nouns do not have a plural, कि इनके प्लूरल नहीं होते, जमा नहीं होती। You can not use a और एन विद देम, हम इनके साथ ए और एन यानी कि आर्टिकल नहीं लगा सकते। ए और एन हम एक चीज़ को की वजाहत के लिए लगाते हैं ना, तो हमने वोवल या कॉन्सोनेंट के साथ, तो ये हम एक चीज़ नहीं है। आगे उन्होंने कहा look at the list of nouns and write C for countable and U for U after uncountable noun. The first has done for you, एक उन्होंने हमारे लिए किया गया है सैंड। सैंड, सैंड को हम गिन नहीं सकते तो यहाँ पे हम क्या लगाएंगे, यू। आगे स्टोन, स्टोन अगर छोटे छोटे होंगे उनको हम गिन सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या आएगा, countable. Gold uncountable. Ice, ice को भी हम गिन नहीं सकते, ये भी अनकाउंटेबल। ट्रीज को भी हम गिन सकते हैं, ट्रीज को काउंटेबल। बनाना को भी हम गिन सकते हैं, काउंटेबल। बुक भी गिन सकते हैं। देखिए स्टोन्स, स्टोन, स्टोन्स, तो ये काउंट में आ जाएंगे, ठीक है। वाटर को हम नहीं गिन सकते, ये अनकाउंटेबल हो गया। और सॉन्ग गिन सकते हैं कि हमने एक सॉन्ग सिंग किया है कि टू सॉन्ग सिंग करने हैं, काउंटेबल। जैम भी हमारी क्या है, काउंटेबल, ठीक है। ये PAGE NO:80 हो गया। अब हम 81 पे देखते हैं क्या उन्होंने हमें दिया हुआ है। उन्होंने कहा put a tick after every right phrase and cross every wrong phrase, ठीक है। थ्री सैंड, फर्स्ट वाला उन्होंने हमें किया थ्री सैंड के तीन रेत, इसका तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा, तो इसलिए क्या होगा, क्रॉस होगा। बी वाला उन्होंने दिया three buckets of sand, three buckets of sand, तो ये बिल्कुल सही है कि तीन बाल्टियां रेत की। आगे फाइव बनानास के पांच केले, टेन सॉन्ग्स दस गाने, अब वाटर, वाटर का तो प्लूरल है ही नहीं, तो ये क्या है, क्रॉस होगा। A bottle of a jam, एक जैम की शीशी, तो ये भी ठीक है। आ शुगर, शुगर का भी कोई प्लूरल नहीं है, तो ये भी क्रॉस है। अ स्पून ऑफ शुगर के एक चमची चीनी की। थ्री ऑयल्स, ये भी गलत है। थ्री कप्स ऑफ ऑयल, ये ठीक है, ठीक है बच्चों। अब आगे हमें एक कॉलम दिया गया है, क्या दिया हुआ है, कॉलम। उन्होंने क्या क्वेश्चन नंबर फोर में match the phrases in a column A With suitable uncountable nouns in column B. The first has done for you. First वाला पहले हमें दिए गए फर्स्ट कॉलम में a bar of, second a piece of, sheet of, slices of, 4 kilograms of, a little of, litre of, 2 cups of. ठीक है, बी वाले में दिया हुआ हमें oil, string, paper, coffee, chocolate, bread, rice. ये मैंने खुद से लिखे हैं आप लोगों को आगे समझाने के लिए, ठीक है। अ बार ऑफ, बार क्या होता है? एक स्ट्रेट पीस होता है, ठीक है, वो ब्रीक सा भी हो सकता है, मोटा सा भी हो सकता है, ठीक है, यानी कि वो थिन भी हो सकता है, थिक भी हो सकता है। अब ये देखिए इसका अ बार ऑफ चॉकलेट, किस चीज़ के बार होते हैं, यानी कि वो छोटी छोटी, जैसे वो कहते हैं नहीं सोने की ईंट बनी हुई है, इसी तरह के ये बार होते हैं, ठीक है। ये बार ऑफ चॉकलेट होते हैं। Soap, a bar of soap, जो हमारे साबुन की, जिस साबुन जो हम इस्तेमाल करते हैं उसको भी कहते हैं a bar of soap. A bar of gold, ठीक है बच्चों। आगे है piece of, piece of string, एक रस्सी का टुकड़ा। अ पीस ऑफ केक, के केक का भी हम टुकड़ा कह सकते हैं, ठीक है। अ शीट ऑफ पेपर, ये शीट का मतलब यहाँ पे आप शेल्फ भी ले सकते हैं और चादर भी ले सकते हैं, ठीक है, ठीक है। अ शीट ऑफ पेपर भी हो सकता है, ग्लास भी हो सकता है। ग्लास यहाँ पे वो जो शीशा इस्तेमाल हम लोग करते हैं ना, विंडोज़ के लिए हो गया, हमारी गाड़ियों के लिए हो गया, हमारे टेबल्स के लिए हो गया, ये वो आएगा यहाँ पे। स्लाइस का मतलब होता है टुकड़े, ठीक है। अब a slice of bread, pizza और केक। केक जो उनसे पीस के साथ भी आ जाएगा और स्लाइस के साथ भी आ जाएगा। 4 किलोग्राम्स ऑफ राइस भी हो सकते हैं हमारे, वीट भी हो सकते हैं, और जो हमारे फूड ग्रेन सारे तकरीबन वो सारे इसी में ही आ जाएंगे। आ लीटर ऑफ ऑयल भी आएगा यहाँ पे और कोक भी आ जाएगी। जो हमारी सारी लिक्विड चीज़ें होंगी ना वो लीटर में आ जाएगी। ऑयल, कोक, जूस, वाटर आ जाएगा, वाटर, मिल्क, ठीक है। और 2 कप्स ऑफ कॉफ़ी भी आ सकता है, टी भी आ सकता है और मिल्क भी आ सकता है यहाँ पे, ठीक है। और ये जो किलोग्राम है ना, ये हमारे सारे फूड ग्रेन्स के लिए यूज़ होंगे, ठीक है। इसमें हमारी सारी दलियाँ, हमारे वो बार्ले पॉरिज आ जाएगा, वीट आ जाएगा, राइस आ जाएगा, पल्सेस आ जाएंगी, ठीक है बच्चों। ये यहाँ तक आप लोगों का BOOKWORK था। I hope आप लोगों को ये समझ आ चुकी होगी इसकी, और इस इन सब पेजेस की आपने प्रैक्टिस करके मुझे जी सूट पे भेजनी है। ओके, अल्लाह हाफिज़, have a nice day.